दोस्तों अगर आप PM किसान सम्मान इधी योजना का रजिस्ट्रेशन कराना चाहते हैं तो जल्द से जल्द इसी जून महीने में रजिस्ट्रेशन करा लिजे जिससे आपको 4000 रुपए मिल जाएगा इसी के बारे में बड़ा breaking news है जिसके बारे में आपको मैं बताने वाला हूँ इसके साथ ही जिसकी ने भी रजिस्ट्रेशन कराया हुआ है और उसको अभी तक पैसा नहीं मिला है उसे भी 4000 रुपए इस महीने मिल सकता है या आने वाले अगस्त महीने मिल सकता है तो आपको इ अफिसियल वेबसाइट पर ये news आई है जिसमें लिखा हुआ है PM किसान सम्माने दी यानि 30 जून से पहले करा ले रजिस्ट्रेशन तो मिलेगा 4000 रुपए क्या है पुरी जानकारी आपको इसमें पढ़कर बता देते हैं जिसमें लिखा हुआ है PM किसान सम्माने दी योजन अप्रूफ हो जाता है तो जून या जुलाई में आपको 2000 रुपए मिल जाएंगे और इसके बाद आने वाले अगस्त में 2000 रुपए की किस्त आपके बैंक एकाउन में आ जाएगी जो की एक अगस्त को आना कंफर्म हो चुका है इसके आगे आपको बता दे सरकार साल में त किस्त मिली थी वो आपको जुलाई मिल सकती है और अगस्त की नई किस्त तो आपके खाते में आई जाएगी इसके आगे हम आपको बता देते हैं कि PM किसान सम्मानिदी स्कीम मोजी सरकार ने 24 फरोई 2019 को सुरू किया था और या एक दिसंबर को 2018 से ही प्रभावित हो गया था इस स्कीम के तहर सरकार छोटे किसानों को हर साल 6,000 रुपए 3 किस्तों में देती है पहली किस्त 1 दिसंबर से 31 मार्च के बीच आ जाती है और दूसरी किस्त 1 अप्रेल से जुलाई तक और तीसरी किस्त 1 अगस्त से 30 नुवंबर तक किसानों के खाते में डारेक्ट करा लेते हैं और अगर आपका अप्रूब हो जाता है तो आने वाले जुलाई तक आपको किस्त मिल जाएगी और आपको इसका फायदा मिल जाएगा इसके साथ या आपको बता दे आधार कार्ड पीम किसान संबाने दी योजना का लाब लेने वाले किसानों को आधार पाएंगी और वहीं bank account number भी बहुत ज्यादा important है किस्त पाने के लिए आपके पास bank account number होना चाहिए क्योंकि सरकार dbt के जरीए ही किसानों को पैसे transfer करती है आपका bank account आधार से link होना जरूरी है इस योजना के तहत किसानों को 2000 रुपए के किस्त को लेकर कई बदलाव हुए हैं यानि अगर आप वहां के निवासी हैं तो आपको registration के लिए आधार की जरूरत नहीं होगी तो अपने documents आप website pmkistan.gov.in पर upload कर सकते हैं आप former corners पर जाकर उसका सारा option है उसमें fill up कर सकते हैं साथ या आधार card को भी वहीं पर जाकर जोड़ सकते हैं जहां पर option है edit आधार detail इस option पर जाके click करके आप update कर सकते हैं आपको बता दे दोस्तों कई लोगों को lab नहीं मिलेगा उनके नाम आपको बता देते हैं केंद्रिया राज सरकार में अधिकारी जो 10,000 से अधिक pension पाते हैं वह लेकिसान इन लोगों को lab नहीं मिलेगा इसके साथ ही वित्तिवर्स में income tax को भुकतान करने वाले किसान भी इसके लाप से वंचित रहेंगे वहीं पर डॉक्टर इंजिनियर, सीए वकील, वर्तमान या पूरो मंत्री, मेयर, जीलंप पंचायत अध्यक्ष, विधायक, LLC, लोगसभा या फिर राजसबस अधस्यों को इसकीम से बाहर रखा गया है दोस् जिसके साथ ही जिसका रजिस्ट्रेशन हुआ है और अभी तक अप्रूब नहीं किया है तो जल्द से जल्द आप अप्रूब करा लिजे हो सकता है कोई न कोई दिक्कत आई हो आपके काउन नंबर में या IFSC code में या अधार नंबर में जल्द से जल्द किरसी अधिकारी से म अपना रजिस्ट्रेशन अप्रूब कराई है जिससे अगर्स्त में आपको भी 4000 रुपै मिल जाए आसा करता हूँ आपको जानकारी पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा जिससे आने वा